तो हमारा बहुत बड़ा हो जाए। हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग सभी माताओं भाई बहनों को मेरा प्यार भरा राम राम, यानी कि सरिता का। कैसे हो आप लोग? आशा है आप लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। हमारे न्यू ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। जितने साथी हमारे वीडियोस को देख रहे हैं, ईश्वर से प्रार्थना है सारे साथी स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपने जीवन में यूं ही आगे बढ़ते रहें, तरक्की करते रहें। तो दोस्तों, हो गई है एक प्यारी सी सुबह की शुरुआत। आप लोगों को मेरा प्यार भरा सुप्रभात। तो दोस्तों, आज डेट है 22 जुलाई और दिन है सोमवार और यहाँ पर सुबह का टाइम है। तो हमारी अंदर लग रही है झाड़ू और बाहर के भी काम शुरू हैं। वही daily वाले काम होते हैं जो, तो गोबर करकट वगैरह। तो अंदर हमारी झाड़ू लग चुकी है और झाड़ू लगा लेते हैं। उसके बाद में जो है चलते हैं छत पर, क्योंकि जो कल गेंदा की बेड़ खेत पर लगाई गई थी तो उसका video हमने village life with Sarita channel पर डाल दिया है, कल डाला था और इस पर नहीं डाल पाए थे। तो उसी में से जो है थोड़े से पौधे हमने रख लिए थे, तो उनको ये जो क्यारी हमारी ये वाली है तो इसमें हमने लगाया था, तो उसमें एक दिन सिर्फ नहीं याद रहा पानी डालने को, तो यानी किसी काम में लग गए थे तो बिल्कुल भूल ही गए थे, तो सारे पौधे इसमें के मर गए थे। तो यहाँ पर थोड़े से हमने रख लिए थे, तो हमने सोचा चलो इनको आज लगा देते हैं। और इसमें लगा करके ज़्यादा mitti है तो लगा करके इनको देखते हैं तैयार कैसे क्या हो रहे हैं। उसके बाद में जो हमने ग्रो बैग बनाया था तो उसमें जो है लगाएंगे। और वैसे बारिश कभी कभार तो हो रही थी, लेकिन अभी इस टाइम फिर से बंद हो गई है। और बरसात के बाद में इतनी उमस वाली गर्मी होती है तो बहुत ज़्यादा पौधों की तो जो नाजुक होते तो बेचारे उनकी हालत ही ख़राब हो जाती है, तो इसी वजह से कम चल रहे हैं। और फिर आ गए थे नीचे और एक हमारी दीदी, प्यारी सी दीदी ने पूछा था कि आपने जो है ग्रो बैग बनाया था उसमें कुछ नहीं लगाया है, तो बहुत ही जल्द लगाएंगे और आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। और यहाँ पर जो है अभी हमने नहाया नहीं है और चूल्हा भी अभी नहीं जला हुआ है, तो सोचा हमने चलो तरोई छील कर रख देते हैं और इनको छील कर धुल के भी रख देंगे। फिर नहाने के बाद तुरंत चूल्हा जला करके चाय वगैरह रख देंगे और जब तक पूजा करेंगे तब तक चाय पक जाएगी, फिर सब्जी छौंक देंगे। तो यहाँ पर नहा करके आ चुके हैं और इधर कढ़ाई में हमने डाल दिया है तेल, इसमें थोड़ी सी मेथी डाला है और उसके बाद में ये मसाला हमने सिलबट्टे पर पिसा है तो इसको डाल दिया। इसको पकाने के बाद में तब डालेंगे ये तरोई।
और सब्जी छौंकने के बाद में चले गए थे आयांश को नहलाने। उनको नहला करके और जब तक उनको रेडी किया तब तक हमारी सब्जी यहाँ पर पक चुकी है। और चावल भी हमने धुल के रख लिया है, क्योंकि आज कह रहे हैं मम्मा हमको ग्रीन वाली सब्जी और चावल लेके जाना है। तो हम पूछ रहे थे कि तरोई की सब्जी ले जाओगे या फिर पराठे बना दे, तो कह रहे थे कि यही खाएंगे और ले भी जाएंगे। तो थोड़े से चावल और सब्जी हमने कर दिया था टिफिन में। और यहाँ पर सब्जी हमारी बनकर रेडी है और चावल भी हमने रख दिए थे तो वो भी पक चुके हैं।
बहुत बड़ा भोजन। गुड मॉर्निंग।
और आयांश जो है चले गए हैं, फिर इनका जो है टिफिन रेडी कर दिया है साथ में। और इनका भी अब टाइम हो रहा है तो 10-15 मिनट ये लेट जाते हैं। और तो खाना हमारा बन चुका था, उसके बाद कोई video हमने नहीं शूट किया था। फिर video जो है अपलोड कर दिया था वो नए चैनल पर। और यहाँ पर जो है सलवार की कटिंग किया था और इसको सिल भी डाला है, सिर्फ नीचे जो है रह गया है पट्टी बनाना और उसके बाद में बीच का। तो इसको बना लेते हैं। और आप लोग जो है video में बने रहिएगा, बहुत ही प्यारा video है, एंजॉय करिए। तो कुर्ती तो हमने उस चैनल पर शेयर किया है और सलवार रह गई तो हमारी इस पर हम जो है शेयर कर दे रहे हैं आप लोगों के साथ।
चलो हाथ धो साबुन लगा के।
तो सलवार भी हमने बना लिया है और इसमें जो है एक घंटा लग गया था हमको बनाने में। और उसके बाद में आ गए हैं बाहर। तो यहाँ पर जो है एक अमरूद जो बता रहे थे कि पकने वाला है, मतलब खूब ज़्यादा नहीं पक रहे हैं, बस थोड़ा फूल जाते हैं, बस वही फूले हुए ही अमरूद खाने में अच्छे लगते। तो यहाँ पर वही तोड़ लाए हैं और आधा हमने खाया था, आधा आयांश लेकर के जो है खेलने चले गए हैं। और यहाँ पर जो है हम अमरूद खा करके आ गए हैं, तो इसकी पुताई चूल्हे की कर देंगे। तो चूल्हे की पुताई कर लेते हैं। उसके बाद में आज हमको बहुत सारा काम करना है, जो कि अभी आप लोगों, आप लोग बने रहिएगा video में। और video पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना। तो यहाँ पर चूल्हे की राखी हमने निकाल लिया है। उसके बाद में जो है इसकी पुताई कर देते हैं।
तो पुताई भी हमारी लगभग में होने ही वाली है और अभी हमने उस दिन लिपाई किया ही था, तो फिर इस वजह से ज़्यादा नहीं कर रहे हैं क्योंकि अब साफ़ सुथरी जब पड़ी होती है तो अच्छा लगता है, गोबर की लिपाई जब लाल दिखती है तो अच्छा लगता है। तो फिर वही जो है हमने थोड़ा सा ही किया है, पुताई हो चुकी थी तो यहाँ पर जो है टप्पू को डाल देंगे ये घास, तो ये हमारे गेंदा की है, तो काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो गई है, आधे तो निकाल गए हैं, आधे रह गए हैं, तो टाइम बिल्कुल नहीं मिल पा रहा, इतना ज़्यादा भागम भाग इस टाइम सभी लोगों को है कि, कि कुछ कुछ पूछिए मत। और यहाँ पर जो है थोड़ी सी लकड़ी पड़ी हुई थी धूप में, तो वही इनको जो है बाग से जो ला रहे थे तो वही डाला था, तो इनको उठाकर रख देते, सूखी ज़्यादा नहीं है लेकिन उठाकर रख देंगे तो ज़्यादा सही रहेगा क्योंकि मौसम भी कभी-कभी ख़राब हो जाता है, कभी-कभी जो है बूंदी बांदी होने लगती, कभी नहीं होती हैं। उसके बाद में यहाँ पर आ गए हैं मिट्टी देखने, तो थोड़ी सी फूल रही थी और काफ़ी दिनों से वो फूल रही है और नीचे की थोड़ी सी नहीं छूटी थी और थोड़ी सी जो है निकल आई थी, लगभग में एक तसला जितनी हमसे उठेगी, एक तसला तो कस के भरी नहीं थी लेकिन तसला में ही आ गई थी। तो यहाँ पर चलते हैं, सान लेते हैं और ये भूसा डाल देंगे। तो हमने जो है नया भूसा डाल दिया है, पुराना नहीं डाला है क्योंकि पुराना दिख नहीं रहा था, बोरी पता नहीं कहाँ मम्मी ने या फिर अंकित ने रख दिया है, तो उसको और घर पर कोई था नहीं, सब लोग खेत चले गए थे। तो यहाँ पर देखिए मिट्टी को हमने सान के तैयार कर लिया है। तो इसको जो है हमने उठा लिया है और तसले में करके चलते हैं अंदर। तो जहाँ पर हम बर्तन रखते हैं तो उस अलमारी में मिट्टी लगाना है क्योंकि ये ईंटें दराजे देखिए, ये जो है जब बाबू छोटा था तो इसको पकड़ के चलने वाले यानी हो गए थे। तो इसी पर जो है चढ़ के चढ़ जाते थे बर्तन पर। और ये काफ़ी ज़्यादा चिटका तो था ही और गिर भी गया था। जब देखते थे तो डांटते भी थे, लेकिन जो है मानते बच्चे शरारत बहुत ज़्यादा करते हैं। अगर ज़रा सी भी तुम्हारी आँख इधर से उधर हुई तो वो ऐसे ही करते हैं। और इसको जो है सीमेंट से इन्होंने एक बार जोड़ा भी है, लेकिन बीच बीच में पतली सी सीमेंट लगाया था तो वो फिर से जो है टूट गया है और इसको बनाने वाला है। लेकिन हमने सोचा चलो इसको हम क्या करते हैं, जब इनको टाइम मिलेगा तब करेंगे और तब तक हम इसमें मिट्टी से इस तरह से जुड़ाई कर देते हैं। उसके बाद में मोटी मोटी मिट्टी बाहर से लगा देंगे और सूख जाने पर इसकी पुताई कर देंगे तो चिकना हो जाएगा और जो है अब नहीं चढ़ते हैं, अब समझदार हो गए हैं तो ज़्यादा शैतानी परेशान नहीं करते हैं। तो अब जो है आ, ये इसमें पर्दा भी डाल देंगे और पहले पर्दा पड़ा हुआ था लेकिन आ, ये टूटने पर कीली वगैरह इसकी निकल गई हैं और अब इसको आ, इस तरह से रख दिया है और उधर आ, जो है मिट्टी बिल्कुल नहीं गई है, जैसे हम धुलेंगे उसको जहाँ पर बर्तन रखे हुए हैं अगर इसको धुलेंगे तो मिट्टी मिट्टी जो है बिल्कुल नहीं छूटेगी क्योंकि इसमें मिट्टी हमने नीचे नीचे ही लगाया है और बाहर साइड से इस तरह से मोटी मोटी मिट्टी चुपड़ देंगे ताकि जो है हमारी अलमारी बाहर से तो दिखने में अच्छी लगेगी ही जब पुताई कर देंगे और मजबूत भी हो जाएगी। तो काफ़ी जो है मिट्टी मोटी हमने लगा दिया था और बाद में थोड़ी सी लाए थे तो नीचे लगा देंगे क्योंकि यहाँ पर जहाँ पर लगा रहे हैं तो यहीं पर हमारी गाली है। तो जिसमें हम लोग सत्तू वगैरह जब बनाते हैं तो इसी में कूटते हैं मूसर से। तो यहीं पर जैसे आप लोगों ने देखा मूसर भी यहीं पर रखा हुआ है और गाली यहीं पर है। तो वो जो है जब बरामदे में हमने मिट्टी लगाया था तो इधर बोरी जो आप लोगों को दिख रही हैं और बताते भी रहते हैं कि बोरी जो रखी हुई हैं तो इसके नीचे नहीं लगा पाए थे मिट्टी, क्योंकि ये जब खाली होगा तब यहाँ पर लगाएंगे, उसके ऊपर ईंटा रखे जाएंगे क्योंकि ईंटे के ऊपर टेबल रखी हुई है। तो फिर वो ईंटें जो है इधर उधर किए भी जा सकते हैं, कभी हटाई भी जा सकती है। तो हमने सोचा चलो जब खाली होगी तभी लगाएंगे। तो यहाँ पर देखिए ये अलमारी तो हमारी कंप्लीट हो चुकी है और टाइम काफ़ी ज़्यादा सलवार वगैरह सिला था और घर फिर शाम का भी खाना भी बनाना है तो परेशान हो गए थे, इस वजह से अंदर हमने नहीं लगाया है। और काफ़ी ज़्यादा गिर रहे थे तो हमने सोचा चलो लगा ही देते हैं। फिर थोड़ी सी बची थी मिट्टी दोबारा लाए थे तो यहाँ पर जो है लगा देंगे। और ये देखिए यहाँ पर ये बरामदे छाया में है, लेकिन यहाँ पर बारिश का पानी गाली में चला गया है। तो देखिए सीलन सी और हल्का हल्का पानी भी दिख रहा है, तो इसको हमने आज साफ़ किया है। और अभी फ़िलहाल नहीं किया है, मिट्टी लगाने के बाद में साफ़ किया था। तो मिट्टी हमारी लग चुकी है। और अब चलते हैं, बाल्टी वगैरह ले आते हैं, उसके बाद में हाथ धुल लेते हैं और पानी ले आते हैं। तो ये तसला वगैरह हम बाहर धुलेंगे ताकि जो है मिट्टी फिर नापदान पे ना हो, बाहर नाली में चली जाएगी जो पानी वगैरह होगा बाल्टी का, तो इसी में धुल लेंगे तो बाहर ही चला जाएगा, नहीं फिर वहाँ ज़्यादा जाली लगी है तो ज़्यादा दिक्कत होती है मिट्टी वगैरह साफ़ करने में। तो अब जो है धुल के शाम का बनाएंगे खाना, बर्तन चौका फिर से होगा हमारा। और इसी के साथ वीडियो समाप्त करेंगे। उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो उसे लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों रिश्तेदारों को शेयर भी करें ताकि थोड़ा सा मेरा भी सपोर्ट हो सके। तो फाइनल लुक कुछ इस तरह का है। और आप लोग जहाँ कहीं से हमारी वीडियो देख रहे हैं, भगवान से हमारी प्रार्थना आप लोग हमेशा खुश रहें, यूं ही आगे बढ़ते रहें। और हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार दोस्तों।